उत्तर प्रदेश में नई प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती मांग को लेकर के अभ्यर्थियों का अनवरत धरना जारी है। उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष के द्वारा ये कहा गया कि हम एक हफ्ते में शासन के पास अधियाचन भेजेंगे और वहाँ से जिस प्रकार की अनुमति मिलेगी, जिस प्रकार से अनुदेश मिलेगा, उसके अनुसार से आगे की कार्रवाई की जाएगी। इसी के बीच में उत्तर प्रदेश में यूपी टेट को लेकर भी चर्चा है, क्योंकि अध्यापक सेवा नियमावली उन्नीस सौ इक्यासी के अंतर्गत प्रावधानित नियमों के अनुसार मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो के माध्यम से आपको बताया था कि शिक्षक भर्ती से पहले यूपी टेट का होना 100 प्रतिशत तय है। बिना यूपी टेट के शिक्षक भर्ती का नोटिफिकेशन नहीं जारी किया जा सकता है। भले ही आप कितने भी बीच में सीबीएसई बोर्ड के द्वारा आयोजित होने वाले सीटेट परीक्षा आयोजन क्यों ना करा लिया गया हो, लेकिन अध्यापक सेवा नियमावली की शर्तों से राज्य सरकार और शिक्षा सेवा चयन आयोग पूरी तरीके से बंधा हुआ है। उस नियमावली में साफ तौर पर यह मेंशन किया गया है कि परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी करने से पहले एक बार शिक्षक पात्रता परीक्षा का आयोजन करना होगा। अगर राज्य सरकार नहीं करना चाहती तो उन्हें एक पब्लिक डोमेन में सूचना देना होगा कि हम अपने यहाँ यूपी टेट का परीक्षा का आयोजन नहीं करने जा रहे हैं और इसके संबंध में जो भी अभ्यर्थी हैं वो शिक्षक पात्रता परीक्षा केंद्रीय स्तर का सम्मिलित होकर के अपना क्वालिफाई कर ले, जिस प्रकार से बिहार राज्य सरकार ने किया था। मतलब कि सीटेट एक बार होने से पहले आपको नोटिफिकेशन देना होगा और उसके बाद जाकर के आप शिक्षक भर्ती कर सकते हैं। अगर यूपी टेट ना कराने का इच्छा हो, ना कराने का मन हो, लेकिन राज्य सरकार यूपी टेट को लेकर के प्रतिबद्ध है। सवाल ये उठता है कि यूपी टेट कब तक होने की संभावना है और जो ExaminAION CALENDAR SHIKSHA SEVA CHAYAN AAYOG के द्वारा जारी किया जाना है उसमें यूपी टेट और सुपर टेट का जिक्र होगा या नहीं। ऐसे तमाम प्रश्नों का जवाब इस वीडियो में ढूंढने की कोशिश करेंगे, अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। शासन भी इस समय दबाव में है। पिछले छह वर्षों से शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी ना हो पाना, लगातार ट्वीट के माध्यम से ये जानकारी देना कि हमने शिक्षा विभाग में पिछले छह वर्षों में इतनी भर्ती कर दी है, समय-समय पर जो धरना प्रदर्शन होते रहे हैं, जो विपक्ष के द्वारा आवाज़ उठती रही है, उन्हीं को एक तरीके से अ, शांत कराने के लिए इस प्रकार के ट्वीट और इस प्रकार की सूचनाएं दी जाती हैं। छः वर्ष से कितने हजारों की संख्या में टीचर रिटायर हो चुके होंगे, बावजूद इसके जब भी शिक्षक भर्ती की मांग आती है तो यही बातें कही जाती हैं। शिक्षक भर्ती को लेकर के शासन गंभीर हो या ना हो, लेकिन यूपी टेट को लेकर के गंभीरता सामने दिखना अब लाजमी है, क्योंकि शिक्षक भर्ती से पहले यूपी टेट तो वैसे भी कराना है, तो शिक्षक भर्ती अगर ना देना हो तो यूपी टेट भी करा करके इन सभी मुद्दों को राज्य सरकार कहीं ना कहीं कुछ समय के लिए होल्ड पर डाल सकती है। क्योंकि देखिए 2027 में विधानसभा चुनाव है और 2027 का जो चुनाव होगा वो निश्चित तौर पर अभी जो मुद्दे चल रहे थे पिछले विधानसभा, विधानसभा चुनाव में वो सारे मुद्दे शायद ना चलें। लोकसभा में जो जिस प्रकार से हालत उत्तर प्रदेश में हुई है उन सबको देख करके ये लगता है कि अगले विधानसभा चुनाव में अगर रोजगार थोड़ा बहुत ही सही लेकिन अगर मुद्दा बना तो बहुत ज़्यादा मुश्किलें हो सकती हैं। क्योंकि आप सोशल मीडिया साइट्स पर भले आंकड़े कुछ भी दिखाएं, लेकिन अगर युवा संतुष्ट नहीं है तो जिस प्रकार से लोकसभा चुनाव में स्थितियां परिस्थितियां रही हैं उत्तर प्रदेश राज्य सरकार की सीटों को लेकर के, उसी प्रकार से विधानसभा चुनाव में भी इसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है।
और इससे भली भांति राज्य सरकार भी अवगत है। इसी वजह से यूपी टेट को जो आयोग के द्वारा कैलेंडर जारी किए जाने की संभावना है उसमें शामिल किया जा सकता है और यूपी टेट की परीक्षा का आयोजन प्रमुखता के आधार पर किया जा सकता है। जहां तक बात है सुपर टेट की, तो यहाँ पर देखिए कैलेंडर में उसको जारी कर पाना शासन के लिए भी थोड़ा सा एक समय एक इस समय असमंजस की स्थिति होगी, क्योंकि देखिए कोई भी जब शासन के पास प्रस्ताव भेजा जाता है तो ऐसा नहीं होता कि एक हफ्ते में उसको मंजूरी मिल जाए। अगर आप यूपी टेट 2021 का मामला देखेंगे तो लगभग साल भर के आसपास शासन के पास यूपी टेट कराने का प्रस्ताव जो था पीएनपी के द्वारा जो भेजा गया था वो पड़ा हुआ था। उत्तर प्रदेश में डीएलएड 2024-26 बैच का प्रस्ताव पिछले तीन महीने से शासन के पास पड़ा हुआ है। तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि शासन के पास प्रस्ताव भेजा गया, अधियाचन भेजा गया और एक हफ्ते में उसको मंजूरी मिल जाएगी या फिर रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ऐसा नहीं होता है। शासन के पास महीनों तक वो प्रस्ताव पड़े रहते हैं। तो जो EXAMINAION CALENDAR जारी होना है, वैसे भी जो EXAMINAION CALENDAR जारी होगा वो जो एकेडमिक ईयर है 31 मार्च 2025 तक का जारी होगा। उसके बाद से एक नया EXAMINAION CALENDAR 31 मार्च 2025 के बाद से जारी होगा, जो कि 1 अप्रैल 2025 से लेकर के 31 मार्च 2026 तक के लिए जारी होगा। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो अभी मार्च तक का समय है आयोग के पास, और मार्च तक में यूपी टेट की परीक्षा का आयोजन कराने का एक तरीके से प्रतिबद्धता राज्य सरकार भी जाहिर कर सकती है और शिक्षा सेवा चयन आयोग भी जारी कर सकता है, क्योंकि यहाँ पर इनके पास केवल इसकी जिम्मेदारी नहीं है। इनके पास अगर आप देखेंगे तो असिस्टेंट प्रोफेसर वाली भर्ती, इसके अलावा जूनियर एडेड की भर्ती को कंप्लीट कराना, इसके अलावा अगर आप बात कर लें तो जो टीजीटी पीजीटी है उसकी भर्ती की परीक्षा कंडक्ट कराना, क्योंकि ये भर्तियाँ ऑलरेडी विज्ञापित हो चुकी हैं और 2022 की भर्ती है टीजीटी पीजीटी वाली, तो इसको लेकर भी बहुत ज़्यादा दबाव है। और जहां तक बेसिक की बात है तो बेसिक में अगर यूपी टेट की परीक्षा का आयोजन कराने के संदर्भ में कैलेंडर में शामिल कर लिया जाता है तो ऐसे अभ्यर्थी थोड़ा शांत हो जाएंगे कि हाँ, हो सकता है कि इसके बाद भर्ती का विज्ञापन जारी हो। तो इसी रोड मैप के साथ आयोग और शासन भी आगे बढ़ सकता है। जो EXAMINAION CALENDAR जारी होगा उसमें यूपी टेट का जिक्र हो सकता है। अब बात करते हैं कि कब तक यूपी टेट की परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। देखिए, अगर आप देखें तो शिक्षा सेवा चयन आयोग में अध्यक्ष का जो पद है वो भरा जा चुका है, लेकिन जो EXAMINAION CONTROLLER होते हैं, जो परीक्षा नियंत्रक होते हैं, जिनके ऊपर परीक्षा कराने की जिम्मेदारी होती है, जैसे अगर आप पीएनपी देखेंगे तो पीएनपी के जो सचिव थे उनकी जिम्मेदारी परीक्षा परीक्षा कराने की नहीं थी, उनके लिए EXAMINAION CONTROLLER अलग से होता है। हालांकि सुपरविजन जो होता है वो पीएनपी के सचिव का होता है। इसी प्रकार से जो आयोग है इनमें जो अध्यक्ष हैं इनके सुपरविजन में होगा, लेकिन EXAMINAION CONTROLLER अलग से होता है और अभी वो पद खाली है। तो जब तक EXAMINAION CONTROLLER यानी परीक्षा नियंत्रक जब तक नहीं आएगा तब तक परीक्षा करा पाना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। तो अभी आयोग में इन पदों को भरा जाना बाकी है, परीक्षा नियंत्रक का भरा जाना बाकी है, उसके बाद ही ये सारी चीज़ें होंगी। और जिस प्रकार से पीएनपी ने पहले ठेका दिया था जिस कंपनी को पेपर छापने के लिए, आपको याद होगा पेपर आउट हुआ था, तो इन सभी चीज़ों को लेकर भी शासन सख्त रुख अपना रहा होगा। और इसके लिए नए सिरे से, एक तो वैसे ही आयोग नया है, इनके पास कुछ एक्सपीरियंस नहीं है, आयोग की अध्यक्ष वैसे ही बोल चुकी हैं कि हमें समझने में थोड़ा समय लगेगा, लेकिन एक बार काम समझ लेंगे तो उसके बाद से चीज़ों को सुचारू रूप से करने में आसानी होगी। तो यहाँ पर आपको समझना होगा कि अभी इनके लिए सब कुछ नया है, हर एक चीज़ जो ये कदम उठाएंगे वो उनके लिए नया अनुभव होगा। तो इन सभी चीज़ों को देखते हुए निश्चित तौर पर यूपी टेट की जो परीक्षा है वो शामिल किया जा सकता है इस कैलेंडर में, क्योंकि डायरेक्ट सुपर टेट की परीक्षा करा पाना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। तो अगर आप यहाँ पर देखें तो यूपी टेट की जो परीक्षा है वो मार्च से पहले होना प्रस्तावित हो सकता है। मैं सिर्फ संभावना बता रहा हूँ, एग्जैक्ट कोई भी नहीं बता सकता जब तक कि आयोग खुद अपने EXAMINAION CALENDAR में जारी ना कर दे। अभी मार्च 2025 तक अगर आप देखेंगे तो अभी हम लोग सितंबर में हैं, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, लगभग छः महीने से ज़्यादा का समय है और इन छः महीने में निश्चित तौर पर यूपी टेट की परीक्षा का आयोजन कराया जा सकता है और टीजीटी पीजीटी के लिए भी प्रतिबद्धता आयोग जाहिर कर सकती है और साथ ही साथ जो असिस्टेंट प्रोफेसर वाली भर्ती है वो चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं। सुपर टेट की जहां तक बात है तो अभी देखिए सरकार जो है वो उलझी हुई है अड़सठ हज़ार पाँच सौ मामले में, क्योंकि मामला सुप्रीम कोर्ट जा चुका है। उनहत्तर हज़ार मामले में जिसकी सुनवाई नौ सितंबर 2024 को होने जा रही है। तो इन सभी मामलों में उलझे होने के साथ ही साथ अगर शासन की मंशा देखेंगे तो शिक्षक भर्ती की बिल्कुल भी नहीं है, चाहे आप समय-समय पर विधानसभा में जो उनके द्वारा जवाब दिया गया हो उसको लेकर के देखें तो इन सभी चीज़ों को लेकर के मंजूरी मिल पाना शासन स्तर से नई शिक्षक भर्ती के अधियाचन पर ये थोड़ा सा संदेह की स्थिति उत्पन्न करता है कि क्या शासन इन सभी चीज़ों को लिए तैयार होगी अथवा नहीं होगी, क्योंकि ऐसे प्रस्ताव महीनों तक पड़े रह जाते हैं शासन के पास। तो इन सभी चीज़ों को देखते हुए यूपी टेट होना अब थोड़ा सा लग रहा है कि इसके रास्ते आसान होंगे और ऐसे अभ्यर्थी जो यूपी टेट अब तक क्वालिफाई नहीं हुए हैं आप क्वालिफाई जरूर कर लीजिएगा और अगर आप सीटेट क्वालिफाई भी हैं तो भी आप एक बार यूपी टेट में आवेदन जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से आपको पता चलेगा कि जो नई शिक्षा सेवा चयन आयोग है उसका किस प्रकार से पेपर पैटर्न तैयार करने का तरीका है, क्योंकि यही आयोग होगा जिसके माध्यम से सुपर टेट की भी परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। ये पहला रीजन है जिसके माध्यम से मैं आपको सूचित कर रहा हूँ कि यूपी टेट आप जरूर भर दीजिएगा, भले ही आप पहले से यूपी टेट क्वालिफाई हो या फिर सी टेट क्वालिफाई हो, आप जरूर भर दीजिएगा ताकि आपको पता चल पाए कि किस प्रकार से पेपर पैटर्न, क्योंकि ये नया आयोग है और इसी के माध्यम से सुपर टेट भी परीक्षा का आयोजन कराया जाना है। ठीक है, दूसरा रीजन ये है कि अगर आप एक ऐसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं जो कि स्टेट में तो उस कैटेगरी में है, लेकिन सेंटर में अगर वो अनरिजर्व कैटेगरी में आती है, जैसे अगर मैं बात करूं जो जाट हैं, जाट जो हैं वो उत्तर प्रदेश में अगर आप देखेंगे तो वो ओबीसी में आते हैं, लेकिन केंद्र में अगर आप देखेंगे तो वो अनरिजर्व कैटेगरी में यानी जनरल में आते हैं। तो अगर आपने सीटेट के बेस पर क्वालिफाई किया है, सीटेट क्वालिफाई किया है और अगर आपका नंबर बयासी से लेकर के नवासी के बीच में है तो आप यूपी में तो क्वालिफाई माने जाएंगे, लेकिन जब सेंटर लेवल की बात आएगी तो वहां पर आप क्वालिफाई नहीं माने जाएंगे। क्यों नहीं माने जाएंगे? क्योंकि सीबीएसई जो है वो सेंट्रल केंद्रीय स्तर की शिक्षक पात्रता परीक्षा है और केंद्र के हिसाब से आपका जो जाति है वो आरक्षण के लिए योग्य है या नहीं ये तय किया जाता है। तो अगर आप केंद्र में जाट के तौर पर अगर आप ओबीसी नहीं बल्कि जनरल में काउंट हो रहे हैं, तो सीटेट आपका वो नवासी नंबर या फिर बयासी से नवासी नंबर तक क्वालिफाई नहीं माना जा सकता। तो इस प्रकार के बहुत सारे विवाद हो सकते हैं। तो ऐसे कैंडिडेट जिनका बयासी से नवासी नंबर के बीच में है और उनकी कैटेगरी अगर सेंटर लेवल पर अनरिजर्व कैटेगरी में आती है तो उनके लिए यूपी टेट या फिर सी टेट नब्बे नंबर से ऊपर लाना आवश्यक हो सकता है। तो इन प्रकार की छोटी-छोटी बातें होती हैं जो कि भविष्य में जाकर के बहुत बड़ी मुश्किलें खड़ा कर देती हैं। तो इन सभी बातों का विशेष तौर पर ध्यान दीजिएगा और यूपी टेट की परीक्षा का आयोजन जब भी हो आप शामिल जरूर हो जाइएगा। और जिस प्रकार से परिस्थितियां स्थितियां बन रही है, यूपी टेट का एग्जामिनेशन डेट जो है वो हो सकता है कि जो कैलेंडर जारी किया जाना है उसमें उसको शामिल किया जाए। उम्मीद करता हूं आप सभी के डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।